तो नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे यूटूब चैनल इजी स्टेडी में दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही जादा इंटरस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग समझेंगे कि कैसे हम सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की हेल्प से ए मैंने बनाई थी switch case statement के उपर अगर आपको वो concept clear है तो वही concept हम इसमें यूज करेंगे हम इसमें switch case statement का यूज करने वाले है अपना calculator बनाने के लिए तो अगर आपको नहीं clear कि switch case statement क्या होता है तो उपर आई बटन पर मैंने अपनी पुरानी वीडियो जो कि मेरी switch case statement के उपर थी वो दे रखिया आप बहां पर जाके उसे देख सकते हैं और अगर आपको clear है कि switch case statement क्या होती है तो शुरू करते है हमारी आज का ये वीडियो जिसवे आप बनाने वाले एक सिंपल साख calculator तो calculator बनाने के लिए मैं चलता हूं अपने compiler के उपर जो कि मैं online ही खोला हूं और यहां पर सबसे पहले जो भी मैं program बनाता हूं उसता मैं क्या कर लेता हूं एक उसता मैं एक क्या कर लेता हूं header file नहीं sorry comment इग लूड कर लेता हू programming language ठीक है मैंने यहां पर comment दे दिया कि हम किसके ओपर प्रोग्राम बना रहे हैं और उसके बाद मैं यहां से शुरू करता हूं अपनी header file को लगा ना header file लगा दो मैं यहां पर hash include stdio.h or head include koneo.h ठीक है मैंने 2 header files में यूज की hash include standard input output और console input output की उसके बाद मैं यहां से करूंगा main की शुरूआत और mail मैं इसमें void रखूंगा वह में रखने के बाद मैं क्या करूंगा जीचा के curly braces को यहां से शुरू कर देता हूं और curly braces को मैं यहां से कर रहा हूं शुरू और अब होगा क्या अगर आपको बता हूं simply calculator में होता है क्या हम पहला first value एंटर करते हैं ठीक है फिर हम second value को एंटर करते हैं फिर उन दोनों मे बैल से दोनों वैल्यूस में कौन सा operation हमने करवाना है वो चीज एंटर करते हैं दोनों में operator को एंटर करते हैं मा लीजी मुझे 2 और 2 को प्लस करवाना है दो और 2 मेरे पास क्यों होते हैं चार होते हैं तो सबसे बहले मैं दो एंटर करूंगा फिर मुझसे बुशे का कि उस लुऑन साइन को जूँज करूँगा तो मुझी मेल ली क्या इसमें क्या करना पड़ेगा एक first value के लिए eIKT value के लिए एक operation के लिए और मोद में मुझे दोनों का result मीजा जा इंब बी जाहिए और एक result के लिए मॉझे इसमेचार variable को निंगकर करना होगा चार वेरीवल कौन कौन से वोगे एक first number होगा second number होगा और एक मेरा operation होगा और एक होगा मेरा results तो मैं यहां पर क्या कर लेता हूं सबसे पहले variable ही लिटेल कर लेता हूं और जो मैं first value एंटर करवाएगा यूजर वहोगी का फ्लो टाइप value होगी इसलिए मैं जो दो वैरिड़ाओंगा n1 और n2 वो float टाइप के होगे और मैं यहांपे लिख लेता हूं float n1 4-1 and n 2 4-2 float n1 ए n 2 लिखने के बाद मैं क्या करता हूं यहांपे operator के लिए एक वैरिवल बना लेता हूं जिसे मैं क्या करूंगा जो की मेरे पास character type का क्योंकि क्रेक्टरी जो होता है प्लस मैनस डिवाइट एक्सेटर वो क्रेक्टर में आते हैं तो यहां मैं डायक्टर टाइप का जो है वो बी रख लेता हूं उसका नाम उसके बाद मुझे रिजल्ट भी चाहिए दोने में जो प्रेशन होगा उसके बाद जो रिजल्ट आए करी एंवान आटी की मेरे पास क्यान नंबर ढुर्ग ऑन प्रेंटर जो की मेरे पास किलिए करेक्टेर टाइब जिसमें मैं अपना क्या ऊपॉरेशन finns करूंगा और फना रिज है कि रिजल्ट व्लोटर के जो लिए रिजल्ट होगा उसके बाद मैं कहोंगा जहां पर थोड़ा सा ऐसे सजाने के लिए मैं कहा रहा हूं है यहापे थोड़ा सा ऐसे क्या है कि यहां पर लिख दूगा तो कैल देख लेटर इस तो इस इस एब फरी फ्रेटीब लगेगा मेरा प्रोर्णम उसके बाद करके सब्सक्राइब को एंटर कीजिए अगर मैं से कैपिटल लेटर में लिखने के बाद मैं यहां पर आ रहा हूं और यहां पर सैमिकलों लगाना जूदी है और जो भी वह नंबर एंटर करेगा उसे मुझे स्टोर करवाना यहां पर मुझे पता वह कौन सा एक फ्लो टाइप वैल्यों तो मेरा फॉर्मेट स्पैसिवाइब कौन सा का परसेंट एफ होगा और एडर्स टू करेगा वह एनवान ठीक है उसके बाद मुझे दूसरा नबर एंटर करवाना है दूसरा नबर मैं एंटर करवा लेता हूं एंटर दा सैकिंड नंबर अब जो एंटर करेगा सैकिंड नंबर को उससे मुझे किसमें स्टोर करवाना है एंटू के अंदर स्टोर करवाना है उसके लिए भी मैं स्कैन अफ का फॉंक्शन का यूज़ करूँगा स्कैन फॉंक्शन का यूज़ करूँगा परसेंट एफ क्यूंकि जो मेरे पास डाटर टाइप वह फ्लोट का है और मैं स्वर्मेंट स्पैसिफार भी परसेंट एफ यूज़ करूँगा और एड्रस टू कर दूँगा यसे एंटू मतलब कि जो भी वह सैकिंड नंबर इंटू के अंदर स्टोर करना और यहां पर सैमिकलोन लगा दूँगा उसके बाद मैं निच्छे आऊंगा और आप मुझे करना एक ओप्रेटर भी क्या करवाना उससे इंपूट करवाना तो मैं यह आप लिखूँगा प्रिंट आप लिखेंगे माग माने यहां पर लिख करवाना है ठीक है यह मैंने क्या कर दिया उससे क्या कर दिया ओप्रेटर को स्लेक्ट करने के लिए क्या दिया अब जो भी वो प्रेटर एंटर करेगा उसमें मैंने किसे मैंने किसमें स्टोर करवाना ओपी में स्टोर करवाना जाने कि क्रेक्टर ओपी में स्टोर करवाना तो scanf का यूज़ करूँगा अब में पास जो यहां पर data type वो character type का है इसलिए में पर format specify कौन सा यूज़ करूँगा %c यूज़ करूँगा और यहां पर address कर दूगा इसे op कि जो भी वो operator एंटर करवाता है उससे मैं op के अंदर store करवा दूगा तो यहां सब तक का concept को clear होई गया होगा मैंने simply दो नबर्स इंपुट करवाया यूज़ से scanf की हलसे में असाइन करवा दिया और एक character जो की मेरे पास operator होगा उसे इंपुट करवाया और असाइन करवा दिया उसे op में और उसके वाद मैं यहां पर switch का यूज़ करने जा रहा हो switch statement का यहां से क्या करूंगा यूज़ करूंगा सबसे पहले मैं करें तो switch का यूज़ शूरू और switch statement का आपको अगर यहां से switch operator करने के बाद case values रिखेंगे यहां से switch operator करने के बाद case values रिखेंगे पहला case अगर यूजर मा लीज़े कि प्लस करवाना चाहिएगा तो वह operator कौन से अड़ करेगा positive का operator प्लस का operator अड़ करेगा तो उस case में क्या होगा मेरे पास result जो होगा वो क्या होगा N1 प्लस N2 होगा ठीक है ना अगर case positive हो तो result मेरा N1 प्लस N2 होगा ले रहे तीन चीज़ और उसके वाना print क्या करवाऊँगा कि अगर प्लस होगा इसका मजब एडिशन होगी है तो मैं यहां पर लिख दूँगा अडिशन इकोस टू परसेंट एफ परसेंट एफ क्यों लिखा क्योंकि जो मारे पास result है वो एक परसेंट एफ बैली है और यहां पर मैं क्या करूँगा इसे assign करने के लिए simply क्या कर देए भाँ कなた के आध में ब्रेक लगाना जैका जूबर लिखने के बाद वाद मैं ब्रेक लगाना जुरू होता है क्योंकि इस टॉममरा स्विच टरिमिने नहीं होगा तो जैंप यहला भी मैं ब्रेकलेगां घandraने के बाद माने मैं है अग्या में ठीटो सज़े संब कर वो क्या आगा हमारे पास N1-N2 होगा और इस case में मुझे क्या print करवाना है इस case में मुझे print करवाना है subtraction equals to percent f और इसे मैंने address कहां करना है result के अंदर से store करना है इसलिए मैंने इसे assign कर दिया result के साथ अब यहां फिर से break लेगा हूंगा क्योंकि switch को terminate करना होगा वरना अगली statements अपने आप execute होती जाएंगा इसलिए मैं break का use करता जा रहा हूं ठीक है ना उसके बाद मैं यहां पर आओंगा और नीचे आए था क्या है तीसरा के समारे पास की अगर यूजर जो मारा ओप्रेटर है वो मल्टीप्लाइ इंपूड कर वाया थोर्के समारे पास क्या के इस मल्टीप्लाइ के लिए आप दया लेखना के लिए जब मल्टीप्लाइ रिजल्ट कर आओ आँ मारे पास अन्वन ऐसे क्या और अन्टू अमो होगा इस के से मुझे पींड करवाना है इस की समय प्रिंट करवाना कि मल्टीप्लीकेशिन ектор 2 sjt तो यसन रुसका हुए को गारी सिर्फ फर्सुरा है और यह पिता है कि एक टीवाई कफ कर रहा हूं ऑर उसे और यह वर ही चॉद्ध क्या आरा हैं सरे रिजर्ट के इंडर क्या को छले करवाजसेशarette करना है और यहां पर break use करूँगा, अब मेरे पास last case रहा गया कि अगर वो divide choose करे, तो case लिख लेते हैं यहां पर, case, divide, result, इस case में result का होगा हमारे पास, sorry, result equals to n1, divided by n2, और अगर यह हुआ, तो मुझे क्या प्रेंट करवाना, मुझे तब प्रेंट करवाना है, division equals to percent f, और इसे सनी करवा देना है, मुझे result के अंदर, और यहां पर semi कलों लगाएंगे, और last में हम break use करेंगे, और अगर मा लेजे, इन चार operator में से, plus में, minus में, multiply में, या फिर divide में, इन में से कोई भी हो है, operator user जो वो input नहीं करवाएगा, माली जी user कुछ और input करवा लेता है, तो उसके लिए हम last में क्या use करते हैं, switch case statement में default, इन माली जी कोई भी case अगर switch की statement से match नहीं किया, switch के अंदर जो हमने op लिख है, उससे कोई भी case statement match नहीं किया, तो last में हम क्या use करते हैं, उसके select the correct operator, कि क्रिपया करकर correct operator को आप select कीजिए, अगर कोई भी case match नहीं किया, तो यह मेरा default वाला जो portion है, वो execute हो जाएगा, और last में मैं break करूंगा use, तो यहां में मैं ऐसे कर लेता हूँ बन, और इसे कर लेता हूँ बन, तो देखिए friends हमारा पूरा प्रोग्रम तेयार हो चु दो वैल्यू इंपूट करवाई user से, जिसे हमने scan as key help से उने assign कर दिया, फिर हमने एक operator input करवाया, और last में जो result है, वो हमने बाद में switch case statement में, उसका user मने कैसी किया, sorry friends, किसे मिटा देंगा, उसका user मने कैसी कि आपको बताया, मैंने switch operator, मैंने operator को as a switch रख लिया, कि जो operator जो ह करेगा, तो यह जे रिजल्ट करना, अगर माल जे user जो है, वो positive, plus input करवाई, मतलब addition करवाना चाहे, तो plus होगा, तो तब यह चीज़ होगी, अगर user ने plus input करवाया, तो यहाँ पे क्या होगा, यह चीज़ हो जाएगी, addition हो जाएगी, result equals to n1 plus n2, अगर उसमें multiple ए करवाना च चुका है, बट अभी तक भी, इसमें एक default है, अगर मैं इसको run करता हूँ, यह run नहीं करेगा, देखिए, अगर मैं ऐसे run किया, देखिए, एक तो इसमें konio का default है, कि modern compilers, जब वो konio.h को include नहीं करवाते, आप फिर से run करूँगा, देखिए, इसने मुझ से number पूछा है, जब माली जी मैं यहाँ बन भरूँगा, फिर यहाँ पर टू बरूँगा, सुरी, पहला number मैंने किया किया, फिर से run करेंगे से, इसने number एंटर करता हूँ, 3, तो देखिए, अच्छे से work नहीं कर रहा है, देखिए, यह क्यों work नहीं कर रहा है, अच्छे से आपको बताता ह दो नहीं तीन float value जो लिना है, दो यह वाली और एक यह वाली, उन में से एक हमारी पास character value है, तो इससे हमारे compiler को थोड़ी confusion होती है, और उसे दूर करने के लिए हमारे पास जहाँ पे character की scan fi, जेखिए, कहां पे आजे, %C पे, हमारे कुछ नहीं है, जहां पे हमें क्या लग दिना है, इस से क्या होता है, इस से क्या होता है, और यह प्लेक्सिती थोड़ी कम हो जाती है, देखिए होगा कि अशे, आप जो है, पहला float value steam थी उसमें से एक character था, इसके कारन थोड़ी गड़बड़ी हो रही थी फाइलर में, आप यह क्या, लेकिए, एंट पर फॉर्स इस से क्या है, और आप देखेंगे कि मुल्टिप्लिकेशन जो है, 7, 6, 42, वो 42 मेरे पास अंसर आ चुका है, और अगर मैं यहाँ पर slash n को remove करवा दू, माली जी यहाँ पर मैंने slash n को remove करवा दिया, अब आप देखी क्या होगा, enter the first number, मैंने यहाँ पर दो किलिया, enter, यहाँ पर enter the second number, 7, enter किया, please select the operator, please select the cracked operator, इसने यह वाली statement को miss ही कर दिया, मतलब इसने मुझसे operator मांगा ही नहीं, तो यह की हुआ है, मैंने आपको बताया, कि जब भी हमारे पास ज़्यादा float values हो, और उन में से हमें एक cracked value को include कर लेते हैं, उससे compiler में थोड़ी सी गड़वड़ी हो जाती है, करवना चाओंगा, तो देखी आपके सामने multiplication जो है, फिप्टीन थीजा क्या होता हमारे पास 45 होता है, तो multiplication का अंसर आ चुका है, फिर से रहन करके देखेंगे, और enter the first number, माल दीजिए कि मुझे क्या करना हो 76 और 84 को add करवाना है, तो यहाँ पर 76 में फिर से रहन करूंगा, थोड़ी गर्बड़ी होगा, फिर से रहन करूंगा, थोड़ा लेज लिखा मैंने, 76 यहाँ पर फिर से रहन करूंगा, और second number input करने को करेगा, जो कि मैंने हाँ पर लिखूंगा, 84 और enter करवाँगा, प्लिस लैक दा ओपरेटर, तो plus को add करवाँगा, देखे आप क्या होग कैसे कैसे तयार किया, और बहुत मैने लगती है फिट्यो मे प्रिज लैक पर कमेंट कि है, अगर सब्सकाइब कर दया को many हो तो तो फ्रेंट्ड फिछली वीड़ीय में अगली वीडियो थे लिदियो व mouvement बनाएंगे तो आमने वीडियो में अपना काम पूला करी है, अबह पुछते हैं कि आपने hash include को नहीं किया है, तो मैं आपको बता दू, यह modern compilers है, यह पराने टर्बोसी वाला compiler नहीं है, और यह मैं online compiler यूज करना हूँ, इसमें मुझे hash include कोनी.h की usage, यानि की use नहीं करने पड़ती, और ना ही इसमें मुझे clear screen का यूज करना पड़ता है, दे की सब काम में यह खुदी कर लेता है, तो I hope को यह आपको समझ आयागा कि क्या से हमें calculator बुना सकते हैं, हमारी C programming language के अंदर बहुत ही असानी से twitch case statement का use करके, और वीडियो चले की तो यह like करेना मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में.